एक तरफ हैं बाहुबली नेता की धर्मपत्नी लवली आनंद, तो दूसरी तरफ हैं उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू से 2018 में सम्मानित हो चुकी रितु जायसवाल। एक तरफ लवली आनंद जहां अपने साख को बचाने के लिए चुनाव लड़ रही हैं, तो दूसरी तरफ वहीं रितु जायसवाल खुद को साबित करने के लिए। नमस्कार, मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। मैं आपको बता दूं, अभी बात है शिवहर के सीट का और शिवहर की सीट अभी हॉट सीट बनी हुई है, लेकिन इन दोनों प्रत्याशियों के नसीब का फैसला शिवहर की जनता करेगी। लवली आनंद किसी परिचय की मोहताज नहीं है, वो आनंद मोहन की धर्मपत्नी है और चेतन आनंद की मां। चेतन आनंद जो अभी जेडीयू के तरफ से हैं, विधायक हैं, उनकी माताश्री भी हैं और वो खुद भी वैशाली से सांसद रह चुकी हैं और अब एक बार फिर से शिवहर से उन्होंने अपना भाग्य आजमाने का सोचा है। और वहीं दूसरी तरफ रितु जायसवाल, जिन्हें उपराष्ट्रपति के द्वारा सम्मानित किया गया है, वो सिंहवाहिनी से मुखिया रही हैं और उनका कार्यकाल इतना शानदार रहा कि वेंकैया नायडू ने 2018 में बुला के उन्हें सम्मानित किया। लेकिन अब, अब वो सांसद का चुनाव लड़ रही हैं, लोकसभा चुनाव लड़ रही हैं और इसमें देखना यह है कि पलड़ा किसका भारी होता है, यानी लवली आनंद का या फिर रितु जायसवाल का। मैं आपको बता दूं, रितु जायसवाल इससे पहले एक बार विधायक का चुनाव लड़ चुकी हैं और बड़े कम मार्जिन वोट से वो हारी, बड़े कम मार्जिन वोट से वो हारी इस सीट पे। लेकिन उसके बाद फिर से वापस लोकसभा का चुनाव लड़ रही हैं और आरजेडी ने शिवहर से उन्हें टिकट दिया है, तो वहीं जेडीयू ने लवली आनंद को चुना है इस टिकट के लिए। अब लवली आनंद इस टिकट की दावेदार कैसे बन गई, तो एक तो आनंद मोहन का अनुभव रहा है, दो बार वहां से सांसद रहे हैं। दूसरा ये कि आनंद मोहन जब जेल में थे तो नीतीश कुमार ने एरी चोटी का जोड़ लगाया, आनंद मोहन को जेल से बाहर निकलवाया और वहीं उसके बाद जब उनकी सत्ता पे भारी ग्रहण प्रतीत हो रही थी तो फरवरी में चेतन आनंद जो कि पाला बदल लिए और वापस जाके जेडीयू में मिल गए। इसके बाद उपकार उतारना था तो क्या किया नीतीश कुमार ने कि शिवहर का सीट दे दिया लवली आनंद को। अब लवली आनंद के पास अनुभव तो है, लेकिन अगर यही बात किया जाए रितु जायसवाल का, तो इनके पास अनुभव भी है और इसके बाद ये अपने आप को साबित भी कर चुकी है, अपने कार्यों से सम्मानित भी हो चुकी है। अब अगर बिहार राजनीति की बात हो तो बिना जातीय समीकरण का ये राजनीति पूरा नहीं होता और बिहार में खासकर शिवहर के सीट की अगर बात की जाए तो वहां पे 25% वैश्य समाज के लोग हैं। इससे पूर्व जो सांसद रही हैं Rama Devi, वो भी वैश्य समाज से ही आती हैं और वो तीन बार बीजेपी से सांसद रह चुकी हैं शिवहर में। लेकिन इस बार ये सीट जो है वो जेडीयू के खाते में गया है और जेडीयू से लवली आनंद चुनावी मैदान में जोड़ आजमाने उतरी हैं और आरजेडी के तरफ से रितु जायसवाल। लेकिन रितु जायसवाल चूंकि वैश्य समाज से आती हैं तो हो सकता है इसका सीधा फायदा रितु जायसवाल को पहुंचे। इसके बाद अगर बात की जाए तो अनुसूचित जातियों का जो प्रतिशतता है वो है 20%, यानी जो 20% वोटर हैं वो अनुसूचित जाति से आते हैं। मुस्लिम वोटर वहां पे 18% हैं और वहीं अगर बात किया जाए तो पिछड़ा और अति पिछड़ा वो 20% वोटर वो भी हैं। और इसके बाद अगर सवर्णों की बात की जाए तो मात्र 17% यानी सबसे कम वोट शिवहर में सवर्णों का है। तो अगर सवर्णों के हिसाब से देखा जाए तो लवली आनंद को थोड़ा कम फायदा देखने को मिल रहा है, लेकिन अगर जातिगत तौर पे देखा जाए तो इसका सीधा फायदा आपको रितु जायसवाल को मिलने वाला है, ये देखा जा सकता है। हालांकि इसका परिणाम क्या होगा ये तो अभी भविष्य में छुपा हुआ है, ये रिजल्ट के दिन पता चलेगा। लेकिन अभी अगर ये कयास लगाया जाए कि रितु जायसवाल जो हैं वो थोड़ी भारी पड़ती नजर आ रही हैं या थोड़ी आगे निकलती नजर आ रही हैं, तो ये कोई गुनाह नहीं होगा।